दीपा के पिता नहीं थे। कई बहन भाई होने के कारण दीपा की मां ने दीपा की शादी चेतन के साथ कर दी। चेतन एक कंपनी में प्राइवेट नौकरी करता था। फिर कई वर्ष बीत गए। दीपा के तीन बच्चे हुए। अब अपने बूढ़े माँ बाप के साथ साथ दीपा और बच्चों की जिम्मेदारी भी चेतन पर ही थी। दीपा बोली, इतना खर्चा और कमाने वाले आप अकेले, अगर आप कहो तो मैं भी कुछ काम कर लूं। तो चेतन ने कहा,
क्यों दीपा, क्या मैं तुम लोगों के लिए कोई कमी छोड़ता हूं क्या?
नहीं, ऐसी बात नहीं है, बस आपको कभी-कभी परेशान देखती हूँ तो इसलिए सोच लिया।
देखो दीपा, अभी इतना तो जोड़ी रखा है मैंने कि अगर मुझे कुछ हो गया तो तुम्हें कोई कमी नहीं रहेगी।
ऐसा क्यों कह रहे हो, सब ठीक होगा। एक बार चेतन और दीपा अपने बच्चों के साथ किसी शादी में से आ रहे थे, तभी किसी की गाड़ी से उनका एक्सीडेंट हो गया, जिसमें किसी की जान तो नहीं गई, लेकिन चेतन के सिर पर चोट लगने के कारण वह अपना मानसिक संतुलन खो बैठा। वह पागलों जैसी हरकत करने लगा। दीपा घबराकर बोली, हे भगवान, ये इन्हें क्या हो गया? क्या करूं, कहाँ जाऊं, ये कैसे ठीक होंगे? चेतन अपने बालों को फूंक मारकर हवा में उड़ाने लगा। कभी वह ताली बजाता, कभी वह उछलता। दीपा पूरे दिन उसके आगे पीछे लगी रहती थी। एक साल बीत गया, लेकिन चेतन की हालत में कोई सुधार नहीं हुआ। साल भर से बच्चों की फीस नहीं गई, ऊपर से चेतन के इलाज में बहुत सारा पैसा खर्च हो गया। दीपा ने चेतन से पूछा, चेतन, क्या तुम बता सकते हो कि तुम्हारे एटीएम का पासवर्ड क्या है? चेतन ताली बजाता हुआ उसके आगे पीछे घूमने लगा। दीपा रोती हुई बोली, <laughs> घर में सब सामान खत्म होने को है। चेतन काम करने लायक नहीं रहे और अब तो ठीक होने की भी कोई उम्मीद ही नहीं नजर आ रही। बच्चों को पालने के लिए मुझे कुछ करना ही पड़ेगा। अगर बच्चों की फीस नहीं गई तो स्कूल से बच्चों का नाम कट जाएगा। दीपा की बेटी रिया बोली,
मम्मा, बहुत दिन हो गए हमने बाहर का कुछ भी नहीं खाया है। प्लीज मम्मा, आज बाहर से कुछ खाने के लिए मंगा दो ना।
दीपा ने उसे समझाते हुए कहा, रिया, तू तो बड़ी समझदार है, तुझे देखकर आशू और बंटी भी जिद करेंगे। मन तो मेरा भी करता है कि मैं तुम लोगों के लिए कुछ मंगा दूं, पर कहाँ से लाऊं? तुम्हारे पापा का अकाउंट ब्लॉक है, मुझे पासवर्ड भी नहीं मालूम। अगर ऐसे चलता रहा तो भूखे मरने की नौबत आ जाएगी।
मम्मा, आप परेशान ना हो, हमें कुछ नहीं चाहिए, बस पापा ठीक हो जाएं।
लेकिन पापा के ठीक होने के लिए भी तो पैसा चाहिए बेटा।
दीपा सोचती रही कि अपनी इच्छाएं तो मार भी लूं, लेकिन बच्चों का मन कब तक मारूं। रसोई में कुछ हो तो बच्चों के लिए घर में ही बना दूं burger. दीपा ने रसोई में जाकर देखा, कुछ सामान तो है, इससे बच्चों के लिए burger बना देती हूँ, बच्चों का मन रह जाएगा। दीपा ने burger बनाया, बच्चे बहुत खुश हुए।
वाह मम्मा, मजा आ गया। आप कितना अच्छा burger बनाती हो। सच में मम्मा, आपकी तो दुकान खुलवा देनी चाहिए। मम्मा, क्या आइडिया है, आपको सच में burger का काम शुरू कर देना चाहिए।
बच्चे सही कहते हैं, मुझे burger का काम शुरू कर देना चाहिए। दीपा ने अलमारी खोली और अपने पर्स में देखा तो सिर्फ हजार रुपए पड़े थे। दीपा ने सोचा, अगर मैंने ये हजार रुपए burger बनाने में खर्च कर दिए तो फिर बच्चों को खाना कहाँ से खिलाऊंगी। तभी चेतन वहां दौड़ता हुआ आया और उछल उछल कर ताली बजाने लगा। एकदम से उसकी चेन टूटकर नीचे गिर पड़ी। दीपा ने भगवान के हाथ जोड़ते हुए कहा, हे भगवान, तुमने मुझे रास्ता दिखा दिया। अब मैं ये चेन बेचकर burger बेचने का काम शुरू करूंगी। दीपा चेन बेचकर burger का सामान ले आई और ठेला लगाकर burger बेचने लगी। दीपा आवाज दे रही थी और कह रही थी,
आइए burger खाइए, लाजवाब पनीर burger, केवल दस रुपए में।
एक आदमी ने कहा,
भाई वाह, केवल दस रुपए में, वो भी पनीर burger. अरे लाओ भैया लाओ, एक burger हमें भी दो। अरे वाह, ये तो बहुत बढ़िया burger है भाई, लाओ लाओ चार burger पैक कर दो।
इतना सस्ता पनीर burger सुनकर ग्राहक बढ़ने लगे और देखते ही देखते दीपा के सारे burger बिक गए।
रिया, मुझे उम्मीद नहीं थी कि एक ही दिन में मेरे इतने burger बिक जाएंगे। मम्मा, ये तो बहुत अच्छी बात है, आप कल और ज्यादा burger बनाना।
दीपा जितने भी burger बनाती उसके उतने ही burger बिक जाते थे। अब दीपा ने burger की कीमत बढ़ाकर बीस रुपए कर दी, लेकिन जो लोग दीपा के burger पसंद करते थे वो बीस रुपए में भी खरीदते थे। एक बार एक आदमी burger लेने दीपा के ठेले पर आया। वह आदमी बोला,
बहन, हमारे घर में शादी है, क्या आप एक बारात के लिए burger बना सकती हो?
हाँ, क्यों नहीं, आ, लेकिन उसके लिए आपको मुझे कुछ दिन पहले बताना पड़ेगा ताकि मैं इतना सामान जुटा सकूं।
ठीक है, ये लो पाँच हजार रुपए, तुम्हें सामान लाने में दिक्कत नहीं होगी, अब बाकी मैं बाद में दे दूंगा।
दीपा की तो खुशी का ठिकाना नहीं था। उसने पूरी मेहनत से और भी अच्छी तरह शादी के लिए burger बनाए। जिसने भी खाया वह burger वाली की तारीफ करे बिना नहीं रहा।
उसी शादी में एक रेस्टोरेंट का मालिक आया हुआ था। उसने burger खा के दीपा से पूछा,
सुनो, क्या ये burger खुद तुमने बनाया है?
तो दीपा ने कहा,
जी ये मैंने ही बनाया है।
कहां से सीखा तुमने इतने अच्छे burger बनाना? तुम हमारे रेस्टोरेंट में काम कर सकती हो क्या?
कहीं से नहीं सीखा, लेकिन मजबूरी इंसान को सब कुछ सिखा देती है साहब। पति एक दुर्घटना में अपना मानसिक संतुलन खो बैठे। तीन बच्चे और बूढ़े सास ससुर की जिम्मेदारी, कुछ तो करना ही पड़ता साहब, इसलिए burger का काम शुरू कर दिया।
तुम बहुत बहादुर हो जो इतने बुरे हालात होने के बावजूद भी हिम्मत नहीं हारी। तुम मेरे रेस्टोरेंट में आओ, मैं हर संभव मदद करूंगा तुम्हारी।
दीपा रेस्टोरेंट में काम करने लगी। देखते ही देखते उसके दिन बदलने लगे। जिस burger को वह बीस रुपए में बेचती थी, रेस्टोरेंट में वो सत्तर रुपए का बिकता था। सबसे पहले उसने अपने बच्चों के स्कूल की फीस जमा कराई और उसके बाद उसने चेतन का इलाज एक बड़े डॉक्टर से करवाया। दीपा ने डॉक्टर से पूछा,
मेरे पति सही तो हो जाएंगे ना डॉक्टर साहब?
बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अगर ये इलाज इन्हें पहले दिया गया होता तो ये कब के ठीक हो जाते।
दीपा को अपनी मेहनत का फल मिलता हुआ दिखाई दे रहा था। वह रेस्टोरेंट में काम करती और शादी पार्टी के ऑर्डर भी ले लेती थी। अपनी मदद के लिए उसने कुछ लड़कों को भी अपने साथ काम पर लगा लिया। कुछ दिनों के बाद चेतन भी ठीक हो गया।
दीपा, मेरे पागल होने के बाद तुम इतने बुरे दौर से गुजरी कि तुम्हें burger बेचने पड़े।
मैं क्या करती चेतन, बच्चों की ज़रूरत और आपके इलाज के लिए मेरे पास पैसा नहीं था। लेकिन अब मैं बहुत खुश हूँ कि आप ठीक हो गए हैं। पापा, मम्मा अब कोई ऐसी वैसी गरीब बर्गर वाली नहीं है। मम्मा अब होम डिलीवरी से भी burger भेजती है। हाँ,
तुमने वाकई इतना संघर्ष किया दीपा, मुझे तुम पर बहुत गर्व है। अब मैं भी इसी काम में तुम्हारा हाथ बटाऊंगा ताकि हमारी गरीबी जल्दी से छू मंतर हो जाए और गरीब बर्गर वाली नहीं, लोग तुम्हें बहादुर बर्गर वाली कहें।
फिर तो मजा आ जाएगा। अब हम अपना burger बनाकर होम डिलीवरी का काम शुरू करेंगे।
सभी बहुत खुश थे। विपरीत परिस्थितियों में हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। अभिनव के लिए शुभ्रा का रिश्ता आया तो उसकी मां अंगूरी अभिनव के पिताजी मनीराम पर बरस पड़ी और बोली,
तुम्हें क्या दुनिया में कहीं और लड़की नहीं मिली? अरे वो पांच बहनें हैं, दहेज में क्या लाएगी? और वैसे भी वो दिल्ली की है, हमारे चने बेचकर खा जाएगी। सुना है दिल्ली की लड़कियां बहुत चतुर होती हैं।
अरे कैसी बातें करती हो अभिनव की माँ। अरे वो मेरे दोस्त की बेटी है, मैं उन्हें अच्छे से जानता हूँ। हमें कभी कोई शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। हमें शुभ्रा से अच्छी लड़की ढूंढने पर भी नहीं मिलेगी।
क्यों मेरे बेटे की जिंदगी खराब करने पर तुले हो?
अरे चुप करो, ये मेरा आखिरी निर्णय है। अभिनव की शादी शुभ्रा से ही होगी, बस।
शुभ्रा अभिनव को पहली नजर में ही पसंद आ गई थी, इसलिए वह भी शुभ्रा से ही शादी करना चाहता था। दोनों बाप बेटे की जिद के आगे अंगूरी की एक न चली और अभिनव की शुभ्रा के साथ शादी हो गई।
सुनो बहू, कल सुबह जल्दी उठकर नहाना और घर में झाड़ू लगाना, इससे बरकत होती है। और उसके बाद मुझे चाय चाहिए। विधि कॉलेज जाती है, उसके लिए लंच रखना होगा। तुम्हारे ससुर जी ऑफिस जाते हैं, उन्हें भी नाश्ता और लंच चाहिए, समझी?
शुभ्रा पहले ही दिन इतने सारे काम सुनकर डर गई। मायके में सुना था कि शादी के बाद जब तक हाथों की मेहंदी नहीं छूटती तब तक काम नहीं करते, पर यहाँ तो।
क्या हुआ, काम के नाम से सांप सूंघ गया?
अ, नहीं मम्मी जी, मैं मैं सब कर लूँगी।
अगले दिन से शुभ्रा ने सारा घर संभाल लिया। जैसा जैसा अंगूरी ने बताया वह उसी तरह करती गई, लेकिन अंगूरी को वो रत्ती भर भी पसंद नहीं थी, इसलिए उसने शुभ्रा के कामों में कमी निकालनी शुरू कर दी।
ये कैसी सब्जी बनाई है बहू? क्या तुम्हारे मायके में ऐसी सब्जी ही खाते हैं? हे प्रभु, कितना तेल डाला है, लगता है कभी तेल नहीं खाया, इसलिए सारी कमी यहाँ पूरी कर दी। बहू, यहाँ ऐसा ना चलेगा। हाँ
ठीक है मम्मी जी, मैं कल से सब कुछ ठीक बनाने की कोशिश करूँगी।
नहीं आता तो मेरी विधि से पूछ लिया करो, मेरी विधि बहुत ही होशियार है।
लेकिन विधि को फुर्सत कहाँ थी, वह तो हमेशा मोबाइल में लगी रहती थी। कई बार आवाज देने के बाद उसके मुंह से आवाज निकलती थी और फिर भी वो कहती थी,
क्या हुआ भाभी, डिस्टर्ब मत करो।
शुभ्रा जी जान लगाकर काम करती थी, लेकिन अंगूरी को कमियां निकालने के अलावा कोई काम नहीं था। मोहल्ले पड़ोस की औरतों के साथ बैठकर सिर्फ बहुओं की चुगली हुआ करती थी।
सबकी बहुएं इतनी अच्छी होती हैं, मगर मेरे तो करम ही फूट गए जो मुझे ऐसी बहू मिली। कुछ भी नहीं आता, वरना आजकल की बहुएं कितनी होशियार होती हैं। वो देखो मधु की बहू लाखों में एक है।
कई बार जब शुभ्रा ये सब अपने कानों से सुनती तो उसे रोना आ जाता, मगर फिर भी वह किसी से कुछ नहीं कहती। एक दिन अंगूरी घर पर नहीं थी। शुभ्रा ने सुना कि विधि के कमरे से किसी लड़के की आवाज आ रही है।
सुनो राहुल, तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूंगी, लेकिन प्लीज इस वीडियो को अपने फोन से डिलीट कर दो, वरना मैं कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं रहूंगी। मम्मी पापा को पता चल गया तो वो शर्म के मारे मर जाएंगे।
अच्छा, इसका मतलब जो मैं कहूंगा तुम वही करोगी?
हाँ राहुल, मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ, लेकिन तुम्हें अपने फोन से हमारे ये वीडियो और फोटो डिलीट करने होंगे।
मुझे बीस हजार रुपए चाहिए, दे सकती हो?
ठीक है, मैं मैं इंतज़ाम करती हूँ। कल दो बजे लाइब्रेरी में मिलना। ये सब सुनकर शुभ्रा के पसीने छूटने लगे। उसने दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन उससे पहले ही राहुल नाम का वो लड़का खिड़की से कूदकर भाग गया।
विधि, ये लड़का कौन था और तुम कौन से फोटो और वीडियो की बात कर रही थी? भाभी, ऐसा नहीं लगता कि आपको कुछ ज्यादा ही सुनाई देता है? कौन था यहाँ? कोई भी तो नहीं। जाओ जाओ यहाँ से और घर के कामों में ध्यान दो।
उनकी बहस चल ही रही थी कि तभी अंगूरी आ गई और पूछने लगी, ये मेरी बेटी से तेज आवाज में कैसे बात कर रही हो बहू?
देखो ना मम्मी, भाभी मुझ पर कमरे में किसी लड़के से बात करने का इल्जाम लगा रही हैं। मुझे तो लगता है भाभी का बॉयफ्रेंड होगा और उसका इल्जाम ये मुझ पर थोप रही हैं।
शुभ्रा विधि की इस चाल को देखकर हैरान रह गई। अंगूरी ने शुभ्रा को बहुत भला बुरा कह सुनाया। अभिनव ने भी शुभ्रा से काफी कुछ कह दिया। शुभ्रा की बातों पर किसी को यकीन नहीं हुआ और वह बेचारी रोती हुई अपने कमरे में चली गई। अगले दिन मनीराम के ऑफिस बैग में से बीस हजार रुपए गायब हो गए।
हे भगवान, ये तो मेरे ऑफिस के पैसे थे। आखिर बैग में से किसने पैसे निकाले होंगे?
अपने बच्चे तो चोरी करेंगे नहीं, और मैंने तो आपसे बिना पूछे एक खोटा सिक्का भी नहीं लिया। फिर बचा कौन? जरूर ये बहू के हाथ की सफाई है, जरूर चुरा कर मायके भिजवाएगी। हाँ।
मनीराम को अपने बच्चों पर भरोसा था। कभी घर से सुई भी गायब नहीं हुई और बहू के आने के बाद बीस हजार गायब, तो उसका शक भी शुभ्रा पर ही गया।
बहू, सच बताओ, मेरे बैग में से पैसे क्यों निकाले तुमने?
पापा जी, मेरा मायका गरीब जरूर है, लेकिन मैं चोरी करूं? मुझे ऐसे संस्कार नहीं मिले। मैंने पैसे नहीं निकाले।
उसके बाद घर में से बार बार पैसे गायब होने लगे। शुभ्रा चाहती थी कि वह विधि को रंगे हाथों पकड़े और खुद को निर्दोष साबित करे। एक दिन अंगूरी सत्संग में गई थी। शुभ्रा को भरोसा था कि आज उसे कोई ना कोई सबूत जरूर मिलेगा। शुभ्रा छत पर कपड़े सुखाने गई हुई थी। उसने नीचे झांक कर देखा कि राहुल खिड़की के रास्ते से विधि के कमरे में घुस गया। वह जल्दी से नीचे गई और धीरे से कमरे की बाहर से कुंडी लगा दी और अंगूरी को बुला लाई। अभिनव और मनीराम को भी फोन करके बुला लिया, साथ में पुलिस भी बुला ली। वो सब लोग कमरे के दरवाजे के पास खड़े थे और दो पुलिस वाले खिड़की के नीचे। उन्होंने सुना कि राहुल कह रहा था,
अब बीस तीस हजार में काम नहीं चलने वाला, मुझे पूरे एक लाख रुपए चाहिए।
नहीं तो मैं तुम्हारी फ़ोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दूँगा।
नहीं नहीं राहुल, ऐसा मत करना प्लीज़। मैं तुम्हें कितने पैसे दे चुकी हूँ, अब और कहाँ से लाऊं? अब तक सारा इल्ज़ाम भाभी पर लगता रहा। अगर मैं पकड़ी गई तो पापा मुझे जान से मार डालेंगे। राहुल ने विधि की गर्दन पर चाकू रखते हुए कहा,
पैसे तो तुम्हें देने पड़ेंगे डियर। मैंने यूँ ही तुम्हें प्यार के जाल में नहीं फंसाया। अपने घर से गहने चुराओ, कैश निकालो, कुछ भी करो, वरना मैं तुम्हें जान से मार डालूँगा, समझी?
ये सब सुनते ही अभिनव ने दरवाजे की कुंडी खोली, मगर दरवाज़ा अंदर से बंद था। वो सब लोग खिड़की के नीचे पहुँचे। राहुल बचने के लिए जैसे ही खिड़की से कूदा, पुलिस ने उसे धर दबोचा और खूब पिटाई करी। उसका फोन जब्त करके उसे पुलिस स्टेशन ले गए, जिसके बाद उसे विधि को एमएमएस बनाकर ब्लैकमेल करने के जुर्म में जेल हो गई। अंगूरी ने विधि को चांटा मारते हुए कहा, नालायक, तू पैदा होते ही मर क्यों नहीं गई? अपने दोष तू बहू पर डालती रही, उसे चोर और चरित्रहीन साबित करती रही। बोल, तूने ऐसा क्यों किया?
मम्मी, मैं डर गई थी क्योंकि भाभी मेरी सारी सच्चाई जान चुकी थी, मगर ये आपको पता लग जाता तो मैं आपकी नज़रों में गिर जाती। मुझे आप माफ़ कर दो मम्मी, पापा, भैया, मुझे माफ़ कर दो।
निर्लज्ज, माफ़ी मांगनी है तो बहू से मांग। मैं जिस बहू को हमेशा ताने कसती रही, जलील करती रही, आज उसी ने मेरे घर की इज़्ज़त बचा ली, वरना पता नहीं क्या अनर्थ हो जाता।
भाभी, मुझे माफ़ कर दो। गलती किसी से भी हो सकती है विधि, लेकिन अगर उस गलती को अपनों से बताया जाए तो उसका समाधान हो सकता है, वरना इसी तरह मुसीबत में फंसते चले जाते हैं। चलो अब जो हुआ उसे भूल जाओ और अपने करियर पे ध्यान दो।
ये सुनकर विधि शुभ्रा के गले लग गई। मैं ना कहती थी मेरी बहू लाखों में एक है।
मम्मी जी, आपने ऐसा तो कभी नहीं कहा।
लो आज कहती हूँ, मेरी बहू लाखों में नहीं करोड़ों में एक है। और उसके बाद सास बहू का फर्क मिटाकर वो दोनों बड़े प्यार से रहने लगी।